मैंने बहुत से लोगों को देखा है जिनको किसी सब्जेक्ट के बारे में ठीक से पता नहीं होता, लेकिन किसी से कुछ लाइन सुन ली, कहीं से कुछ पढ़ लिया तो भीड़ में उस बात को ऐसे बताने की कोशिश करते हैं जैसे वो उस सब्जेक्ट के ज्ञाता हैं, और कई बार इस वजह से खुद का अपमान भी कर लेते हैं और हंसी के पात्र भी बनते हैं। उदाहरण के लिए आपको बहुत सी जगहों पर लोग कहते हुए मिल जाएंगे कि अहिंसा परमो धर्म, और इसी के आधार पर कहेंगे कि हमें हिंसा नहीं करनी चाहिए। लेकिन उनमें से अधिकतर लोग तो ये जानते भी नहीं हैं कि ये श्लोक अधूरा है। ये पूरा श्लोक कहता है अहिंसा परमो धर्मः, धर्म हिंसा तथैव च, मतलब कि अहिंसा सबसे बड़ा धर्म है, लेकिन धर्म की रक्षा के लिए हिंसा करना उससे भी श्रेष्ठ है। और यहाँ धर्म की रक्षा का मतलब हिंदू मुस्लिम वाली बात नहीं है, बल्कि आपकी जिम्मेदारी के धर्म की बात है। चलिए इसी बात को मैं उदाहरण से समझाता हूँ। मान लीजिए आप आपकी बाइक पर कहीं जा रहे हैं और दूसरी तरफ से किसी ने गलत रास्ते पर आकर आपकी गाड़ी को टक्कर मार दी। इस वजह से आपको थोड़ी चोट लगी, आपको गुस्सा भी आया, लेकिन सामने वाले ने गलती होने के बाद भी आपको गुस्सा दिखाया और बिना आपसे सॉरी बोले चला गया। लेकिन इस सब के बाद भी आप हिंसा नहीं करते हैं तो ये परम धर्म है। इस जगह पर लड़ना नहीं, आपको अपनी और अपने परिवार की सुरक्षा देखना जरूरी है। लेकिन मान लीजिए कि ये बात यहीं ख़त्म नहीं होती और सामने वाला आकर आपको अपमानित करने लगता है, और अगर आपके साथ आपकी पत्नी, बेटी, माँ या बहन है तो सामने वाला उनको भी अपमानित करने लगे, तो यहाँ अहिंसा परम धर्म नहीं होगी बल्कि कायरता होगी। यहाँ आपका धर्म है कि आप अपने और अपने परिवार के सम्मान का ध्यान रखें, और अगर इसके लिए ज़रूरत पड़े तो सामने वाले के कान के नीचे चार जोर से बजा भी दीजिए। मतलब इस जगह पर धर्म की रक्षा की बात हो जाती है, तो हिंसा करना अहिंसा से भी श्रेष्ठ हो जाता है। अब यहाँ मैं आपसे ये नहीं कह रहा हूँ कि आप जाकर किसी से लड़ लीजिए या किसी के कान के नीचे बजा दीजिए, लेकिन मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि आपको ना ही अधूरे श्लोक पर यकीन करना चाहिए, ना ही किसी अधूरे ज्ञान के आधार पर कोई बात करना चाहिए और ना ही कोई भी एक्शन लेना चाहिए। मैं आपको यही सलाह दूंगा कि आपको इस तरह की प्रैक्टिस से दूर रहना चाहिए और जब तक आपको किसी भी सब्जेक्ट पर अच्छी जानकारी ना हो, आपको बोलने के बजाय सुनने पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। इस एक आदत से आपको दो फायदे होंगे। पहला तो ये कि आप किसी के भी सामने हंसी के पात्र नहीं बनेंगे। दूसरा ये कि आप खुद का ज्ञान बढ़ा सकेंगे और सही डिसीजन ले सकेंगे। और यही आज का विजडम है। और दोस्तों, इसी तरह के वन मिनट विजडम वाले वीडियो में हर दिन मेरे दूसरे चेनल वन मिनट विजडम पर पोस्ट करता हूँ, जहाँ पर हर वीडियो सिर्फ एक मिनट से नब्बे सेकंड के बीच खत्म हो जाता है, लेकिन आपको बहुत ही काम की जानकारी देता है। तो अगर आपने उस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसका एक वीडियो यहाँ से देख सकते हैं और हमारे दोनों ही चैनल को सब्सक्राइब करके बेल का आइकन भी प्रेस कर सकते हैं ताकि आप हमारे कोई वीडियो मिस ना करें। अभी के लिए इतना ही, अगली वीडियो में फिर मिलता हूँ। तब तक अपना प्यार और वक्त देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।